नंबर 1 बनने के बाद भारत की झोली में आएगा वर्ल्ड कप, ये खास संयोग बना रहा है प्रबल दावेदार। क्रिकेट वर्ल्ड कप में अब कुछ ही दिन बचे हैं। भारत की मेजबानी में होने वाले इस मेगा क्रिकेट टूर्नामेंट को लेकर सभी टीमों की तैयारियां जोरों पर हैं। कई टीमों को वर्ल्ड कप की दावेदार बताया जा रहा है, जिसमें भारत सबसे ऊपर है। मेजबान होने के चलते भारत को प्रबल दावेदार बताया जा रहा है, लेकिन आपको बता दें कि एक खास सहयोग बन रहा है, जिसके हिसाब से इस बार का वर्ल्ड कप चैंपियन भारत ही होना चाहिए। 2023 में टीम इंडिया जीतेगी वर्ल्ड कप का खिताब। मेजबान होने के चलते भारत वर्ल्ड कप का प्रबल दावेदार। खास सहयोग बता रहा है कि क्यों टीम इंडिया बनेगी चैंपियन। भारत वर्ल्ड कप के खिताब का प्रबल दावेदार बताया जा रहा है। इसके कुछ वजह जिन पर गौर करने की जरूरत है। पहली वजह है कि भारतीय टीम का फॉर्म में आना। भारतीय खिलाड़ी जबरदस्त फॉर्म में है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत ने रोहित और विराट के बिना ही सीरीज जीतकर बता दिया है कि घरेलू मैदान पर टीम इंडिया का होम कंडीशन का फायदा मिलने वाला है, जो जीत के दावेदार को मजबूत बनाता है। दूसरा सहयोग इस दावेदारी को और भी मजबूती देता है और दिखाई दे रहा है। दरअसल बात करते हैं बीते दो वर्ल्ड कप की। 2015 में वर्ल्ड कप से पहले ऑस्ट्रेलिया नंबर 1 टीम थी। 2015 का वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया में हुआ। कंगारू टीम इस टूर्नामेंट की मेजबान थी और 2015 में वर्ल्ड कप का फाइनल ऑस्ट्रेलिया ने जीता। अब बात साल 2019 की वर्ल्ड कप की करते हैं तो इंग्लैंड तो इस टूर्नामेंट की मेजबानी इंग्लैंड ने की और खिताब का सूखा खत्म करते हुए इंग्लैंड पहली बार विश्व कप का खिताब जीती। वर्ल्ड कप से पहले 2019 में इंग्लैंड की टीम रैंकिंग में टॉप पर थी। अगर इसी संयोग को देखा जाए तो टीम इंडिया विश्व कप से पहले नंबर 1 पर काबिज है। इसके साथ ही इस टूर्नामेंट की मेजबानी भी भारत कर रहा है। लिहाजा बीते दो वर्ल्ड कप को देखें तो यह कहा जा सकता है कि इस बार भारत तीसरी बार खिताब अपने नाम कर सकता है। आपका इस बारे में क्या कहना है, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।